हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं यहाँ पे एक Xianwang FF शेयर कर रही थी और इस पार्ट की स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है कि हमारे जो सिचन है और जंगचन है उनकी शादी की तैयारियाँ चल रही थी। तो ना लैंड क्लैन से सब क्लैन को ना न्योता भेजा जा रहा था। तो यहाँ पर ना एक न्यू क्लैन मतलब एक पुराना क्लैन है लेकिन अभी वो मतलब बहुत ताकतवर हो चुका है। तो न्यू इस पावर वाली दुनिया में आया है। तो उस क्लैन को ना जो क्लैन है वो लेटर भेज रहे थे कि आप हमारे क्लैन में आना, यहाँ पर हमारे बेटों की शादी है, ऐसा सब भेजते हैं। तो उस क्लैन से मतलब वो सू क्लैन था, तो वहाँ से ना वहाँ का जो राजा था सुयैन, वो मतलब लेटर भेजता है और उस लेटर में था कि हमें आपका न्योता मंजूर है, लेकिन मेरा जो हस्बैंड है वो प्रेग्नेंट है, तो इसी वजह से आप लोगों को ना तैयारियाँ बहुत कड़ी करनी पड़ेगी। मतलब आपको तो पता है कि हमारी जो क्लैन है अभी पावर में है, तो इसी वजह से ना हमारे बहुत दुश्मन बन चुके हैं। आप ना ज़्यादा कड़ी सुरक्षा रखना। और हाँ, मुझे पता है कि आपको लग रहा होगा कि हस्बैंड प्रेग्नेंट है, इसका क्या मतलब है। तो सुयंग ने लिखा होता है कि आ, हमारे यहाँ ना मतलब लड़के भी शादी करते हैं, तो यहाँ पर ना मतलब लड़के भी बर्थ दे सकते हैं, लेकिन आप लोगों के क्लैन में, बाकी क्लैन में लड़कों को शादी करवाना अलाउड नहीं था। इस वजह से आप लोगों को पता नहीं है कि मेल प्रेगनेंसी भी होती है। तो मतलब आ, आपके क्लैन की ये फर्स्ट शादी है जो दो लड़कों के बीच में होगी, तो आपको भी <laughs> मतलब गुड न्यूज़ मिलेगी, आप चिंता मत करो। और मतलब मेल प्रेगनेंसी भी होती है, तो आप लोग ज़्यादा मतलब फ़िक्र ना करो। और ये बात कि मेल प्रेगनेंसी होती है ज़्यादातर लोगों को पता नहीं है कि क्योंकि बाकी के क्लैन में लड़कों का शादी करना अलाउड ही नहीं था। आपके क्लैन ने मतलब हमारे क्लैन के बाद आपने ही अप्रूवल दिया है कि दो लड़के शादी कर सकते हैं, तो इसीलिए बाकी लोगों को भी पता लग जाएगा कि मेल प्रेगनेंसी होती है। और मेन बात, मेरा हस्बैंड जो है वो प्रेग्नेंट है, तो आपको ज़्यादा मतलब कड़ी सुरक्षा रखनी पड़ेगी। आप प्लीज़ मतलब थोड़ा ध्यान रखिएगा, बोलता है, मतलब वहाँ पर लिखा हुआ होता है। तो वो पढ़ते हैं कुरान, और वो ना थोड़े सॉफ्ट में थे भी थे और हैरान भी थे।
और उनको एक नई चीज़ पता लगी थी कि मतलब जो मेल है वो भी प्रेग्नेंट हो सकते हैं और बाकियों के क्लैन में ना कभी भी मेल को मतलब दो मेल्स को शादी करने की अलाउड ही नहीं था। सिर्फ सू क्लैन में ऐसा चलता था कि शादी लड़कों से भी कर सकते हो, दो लड़के भी कर सकते हैं, दो लड़कियां भी कर सकते हैं, जो जिससे प्यार करता है उससे कर सकते हैं, ऐसा था। लेकिन बाकी क्लैन में तो नहीं था और ये पहला क्लैन था, मतलब जो सू क्लैन के बाद ये पहला क्लैन था जिसने अग्री किया था कि लड़कों की भी शादी होएगी, मतलब इजाज़त है करके। तो कुरैन तो खुश हो गए थे कि मतलब आ, मेरा वंश बढ़ाने के लिए भी कोई आएगा, वो खुश हो गए थे। और वो ना बहुत ही कड़ी सुरक्षा करते हैं, सभी प्रबंध करते हैं। उसके बाद दिखाया जाता है कि हमारे जियांगचेन और सिचन का मैरिज होता है और जियांगचेन के क्लैन में सब लोग गए थे। और उसके बाद ना यहाँ पर लैन क्लैन में ना उत्सव होने वाला था, मतलब एक पार्टी होने वाली थी। तो वहाँ पर सब क्लैन के लोगों को न्योता भेजा गया था, तो सब क्लैन के लोग आ रहे थे। तो वहाँ पर ना सब लोग सिर्फ एक ही बात कर रहे थे कि सू क्लैन मतलब जो अभी पावर में है वो क्लैन के जो प्रिंस सॉरी जो राजा हैं और उनका जो हस्बैंड है वो आएंगे और उनका हस्बैंड तो प्रेग्नेंट भी है। ये बात तो हमें पता नहीं थी कि प्रेगनेंसी भी एग्जिस्ट करती है लड़कों की। तो ऐसा सब बात चल रही थी। मेन मतलब टॉपिक तो यही था कि मेल प्रेगनेंसी भी होती है और सू क्लैन मतलब जो पावर में अभी अभी आया है उस क्लैन के जो रा, राजा हैं और उनका हस्बैंड है वो आ रहे हैं। ये मेन टॉपिक था वहाँ का। तो वहाँ पर ना हमारे जियांगचेन और सिचन को सब उपहार दे रहे थे। तो वहाँ पर ना हमारे सू क्लैन के जो राजा हैं और जो उनका हस्बैंड है उनकी एंट्री होती है। तो वो लोग ना मतलब जो न्यू कपल थे वहाँ पर जाते हैं और वो लोग ना वहाँ पर कहते हैं कि हम दोनों सू क्लैन से हैं, मैं वहाँ का राजा हूँ और सुयैंग, और जो दूसरा पर्सन था वो कहता है कि मैं साओ सिंचन हूँ बोलता है। तो उनको देख कर ना ये लोग शॉक्ड, मतलब जितने भी लैन फैमिली वाले थे और वहीं के परिवार वाले थे सब लोग शॉक्ड, और ज़्यादा तो हमारा वहीं शॉक्ड था क्योंकि जो साओ सिंचन कर कर अपना इंट्रोडक्शन दे रहा है वो लैंसन की तरह दिखता है, एकदम ही लैंसन, लैंसन की पूरा जेरोक्स कॉपी है वो। और मतलब उसका जो टमी है वो बाहर निकला हुआ है, ऐसा दिखाया गया है वहाँ पर। और उसका जो हस्बैंड है मतलब सुयांग है, वो ना जो साउथ इंडियन को है वो संभाल के लेकर आ रहा था वहाँ पर। तो वहाँ पर जो दास दासी हैं वो गिफ्ट लेकर आते हैं हमारे मतलब सिचैन और जियांगचैन के लिए। वहाँ पर जैसे ही ये दोनों अपना इंट्रोडक्शन देते हैं साउथ सिंचैन और सुयांग कर कर, उसके बाद ना वहाँ पर जो तोहफे देने जाने, दिया जाने वाला था वो देते हैं। और बाकी सब लोग तो शॉक्ड में थे। तो वहाँ पर ना एक जो इंसान है, एक लड़का था मतलब एक इंसान था, वो ना मतलब साओ सिंचैन कर कर जिसने इंट्रोडक्शन दिया था उसके ऊपर हमला कर देता है। तो हमारा जो सुयांग है मतलब जिसने सुयांग कहकर अपना इंट्रोडक्शन दिया था, वो ना उसे प्रोटेक्ट करने लगता है। उसके बाद ना हमारा जो मतलब साओ सिंचन है मतलब वो भी उस पर्सन के साथ लड़ाई करने लगता है और वो प्रेग्नेंट है, ऐसा लग तो नहीं रहा था। उसके बाद ना लड़ाई होती है वहाँ पर मतलब स्वॉर्ड फाइटिंग होती है और उस इंसान को ना बंदी बना लिया जाता है। साओ सिंचन है आ, वो ना आ, मतलब उसने एक स्माइल किया था, बहुत ही बड़ा स्माइल किया था और वो जिसको अपना हस्बैंड बोल रहा था उसकी तरफ़ देख रहा था। तो वो दूसरा पर्सन जो है वो भी स्माइल करता है और हमारा विंग तो ये सब देखने में ही मतलब बिज़ी था अपने लैंसन को देखने में। उसके हिसाब से तो उसका लैंसन है ना, तो उसको देखने में ही बिज़ी था। वहाँ पर ना दो पर्सन आते हैं ये लड़ाई ख़त्म होने के बाद, और वहाँ पर ना सियान करते हुए मतलब सियान तुम ठीक हो ना, ठीक हो ना करते हुए कोई आता है जो मेल था और वो प्रेग्नेंट था। तो हमारा जो सियान था मतलब जिसको सियान बोलकर बुलाया जा रहा था, वो हमारे लैंसन की तरह दिखता है और उसे ही सियान कहकर बुलाया जा रहा था। तो वो कहता है कि हाँ गागा मैं ठीक हूँ, आपका सियान ठीक है, आप फिक्र मत करो, बोल रहा था जो प्रेग्नेंट था उसे। और जो वहाँ पर जो जिन्होंने जो जिन दोनों ने मतलब साउथ सिंचन और सुयांग हूँ कर कर इंट्रोडक्शन दिया था, वो कहते हैं कि सॉरी हमें आपके साथ ये नॉट मतलब एक्टिंग करनी पड़ी, एक्चुअल में हम दोनों साउथ सिंचन और सुयांग नहीं हैं, ये जो दोनों आए हैं वो है साउथ सिंचन और सुयांग, और मैं साउथ सिंचन का ब्रदर हूँ बोलता है जो लैंसन की तरह दिखता है वो। और वो जो दूसरा पर्सन था वो कहता है कि मैं सुयांग का ब्रदर हूँ और मतलब मेरा नाम है सोंगलैन। और हमारा जो विहिंग जिसे देख रहा था मतलब जो लैंसन की तरह दिख रहा है, वो कहता है कि मेरा नाम है मेरा नाम है सियान बोलता है। तो हमारा विहिंग ना वो ना सॉफ्ट में था कि ये सियान है, ये तो मेरा लैंसन है, मैं उसे पहचानने में कभी धोखा नहीं खा सकता। वो ऐसे मन में सोच रहा था। और हमारा जो सियान है वो ना अपने मतलब स्टमक में से मतलब जहाँ पर उसका बड़ा सा पेट दिख रहा था वहाँ में से एक पिलो निकालता है, अपने कपड़ों में से बाहर निकालता है और पिलो को फेंक देता है और कहता है कि गागा मैंने आपकी एक्टिंग कैसे की? तो हमारा जो साओ सिंचन है वो कहता है कि सियान तुम ऐसा क्यों करते हो सियान, मुझे कितनी मतलब हम दोनों को तो पता ही नहीं था, हमें सैनिकों से पता लगा कि तुम दोनों यहाँ पर एक्टिंग कर रहे हो क्योंकि तुम्हें पता लग गया था कि हमारे ऊपर हमला होने वाला है और तुम दोनों हम दोनों को प्रोटेक्ट करने के लिए तुम दोनों ऐसा कर रहे हो, लेकिन ऐसा करने की क्या ज़रूरत थी सियान? तो वो सियान जो है वो कहता है कि गागा आपके ऊपर हमला हो रहा था और आपके छोटू बेबी के ऊपर तो मैं हमला होने देता, इसलिए मैं आ गया आपकी जगह। साउथ सिंचन बनकर बोलता है, वो हंसते हुए बोल रहा था। तो हमारा जो साउथ सिंचन है ना वो सियान का कान मरोड़ने लगता है और कहता है कि तुम्हें मज़ा आता है ना मुझे तंग करने में। तो सियान कहता है कि गागा छोड़ो ना, गागा मेरे कान में दर्द हो रहा है ना, प्लीज़ ना गागा बोलता है। तो सुयांग जो है वो कहता है कि छोड़ दो बोलता है। ऐसे ही वहाँ पर बात हो रही थी। तो हमारा जो विहिंग है वो जाकर ना जो सियान को है वो हक कर लेता है और कहता है कि तुम लैंसन हो ना, तुम मेरे लैंसन हो ना बोलता है। तो सियान सॉफ्ट कि ये पर्सन कौन है जो मेरे गले पड़ रहा है यार, वो ऐसा सोच रहा था। और ना हमारा जो सॉन्गलैन है वो आकर ना विहिंग को और सियान को अलग करता है और कहता है कि तुम ये क्या कर रहे हो, मेरे होने वाले हस्बैंड को क्यों टच कर रहे हो बोलता है, मतलब सॉन्गलैन ऐसा कहता है। तो विहिंग सॉफ्ट और उसके फैमिली वाले तो पहले से ही सॉफ्ट थे और ये सब हो रहा था वो देखकर। तो हमारा विहिंग कहता है कि नहीं ये सियान नहीं है, ये लैंसन है बोलता है। तो वहाँ पर ना सब लोग सॉफ्ट में थे और हम कल सुनेंगे कि हमारा जो सियान है वो क्या सच में लैंसन है और क्या हमारा विंग सच में अपने लैंसन को मतलब उस जो दूसरा पर्सन है उसको लैंसन कह रहा है, वो पर्सन सच में लैंसन है या फिर नहीं है, या फिर कौन है, या फिर यहाँ पर क्या चल रहा है, और हमारा विहिंग क्या प्रूव कर पाएगा कि वो उसका लैंसन है करके। आगे ये देखने में बहुत मज़ा आएगा। और आपको ये एफ पसंद आ रहा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और कमेंट भी कर देना, और मैं आपके कमेंट का वेट करूँगी। और हाँ, आप लोग मुझसे अगर बात करना चाहते हो या फिर चैट करना चाहते हो तो मेरे साथ ना आ, आप लोग मैं एक ऐप का लिंक दे दूँगी Discord का, उस ऐप का नाम है, उसको डाउनलोड कर लेना और उस लिंक से ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर हम लोग चैट कर पाएंगे, बात कर पाएंगे, आपको अगर इंटरेस्ट है तो। Okay bye.